सारंडा ये है सारंडा जंगर एशिया महादेश का बेशुमार जंगर जो और कहीं नहीं यह हमारे जार्खण के पश्चिमी सिंभूम जीले में स्थित है जार्खण प्रदेश की इस रत्न गर्भाब पहाडों में अनेक प्रकार के बहुमूल्य खनीत संपता प्रचूर मात्रा में भरे पड़े हैं मुख्य रूप से यहां लौह अयस्क तथा मैगनीज अयस्क का खनन होता है जो हमारे देश की अर्थ विवस्था की रीड की हड़ी है देश के विकास के लिए खनीत संपताओं का दोहन और वनों की सघंता को अक्षुन बनाए रखना पर्यावरण विभाग के लिए एक चुनोती है सारंडा यानि चट्टानों से बहता पानी साथ सो पहाडियों से घीरी वादियों में कुल आट सो बीस वर किलोमेटर छेतर फल में फैले सारंडा की मन मोहक छटा की और सैलानी आकर्शित होते हैं हाथी चौक से किरी बुरु तक की यह यात्रा के दौरान तीखे घुमावदार मोड वाली घाटी के बीच घने जंगल और मौसम परिवर्दन का सुखद आनंद मन को प्रफलित कर देता है किरी बुरु में ठंड़क के साथ इतना कुहासा होता है मानों आप बादलो के बीच हो थोलको बाद जिसे हर्ट आफ सारंडा भी कहते हैं यहां घने उचे पेड़ों, मोटी मोटी लताओं, दुरलब जड़ी बूटियों तथा जीव जन्तूओं के अलावे टॉइब वाटरफॉल, लिगिर्दा स्वैंप, बीयर गेव तथा सुविधा विहिन ग्रामिनों का संघर श्रत जीवन स्तर को देखा जा सकता है यहीं थोलकोबाद में वन विश्रामागार भी है, जहां राद बिताना रुमाचित करती है, बहती कारो कोईना, पाहुबली जहर्ना, गुवा इस्थित्री कोण ये पहाड, सारेंडा की खुपसूर्ती में चार चान लगाते हैं जराई केला इस्थित, अंग्रेजवन अधिकारी, जोर्ज फिलिप की समाधी स्तर, चीणिया माइन्स दुर्दुरी पूल के निकट कोईना तट पर नदी के बालू को चान कर सोना चुनने वाले लोगों को देखना विचित्र अनुभव प्रदान करता है वर्तमान समय में सारंडा की खुबसूर्ती को बचाए रखना जल, जंगल, जमीन, जंजारत्य समुदायों एवं उनके परंपराओं की रक्षा करने से ही सारंडा की खुबसूर्ती बची रह सकती है इस विश्व विरासत का संग्रक्षण करना हमारा प्रमुगदाय तो है धन्यवाद